सो ही गाइस, आज के इसमें देखने वाले हैं क्लास टेंथ के इंग्लिश के फर्स्ट फ्लाइट बुक के चैप्टर नंबर वन को, जो है a letter to god. इसमें दो मेन कैरेक्टर्स हैं, पहला है लेंचो जो कि एक फार्मर है और दूसरा एक पोस्ट मास्टर। बाकी सारे साइड कैरेक्टर्स हैं तो उनको जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखो भाई, कुछ भी कहो, हमारा यह मेन कैरेक्टर लेंचो है सबसे अलग। उसका जो घर है वो सबसे यूनिक प्लेस पर है और वह है एक घाटी के सबसे छोटे पहाड़ के क्रेस्ट पर, यानी उसके टॉप पर, और वहाँ पर और कोई नहीं रहता है उसके अलावा। उस पहाड़ पे से अगर आप देखते हो तो नीचे एक रिवर और एक कॉर्न फील्ड दिखाई पड़ेगा। यह कॉर्न फील्ड लेंचो का है, इसी से उसका रोजी रोटी चलता है। उस कॉर्न फील्ड में जो कॉर्न के प्लांट्स हैं उसमें बहुत अच्छे अच्छे फ्लावर्स होते हैं और फ्लावर्स का होने का अर्थ हुआ कि वह फसल बहुत अच्छा होने वाला है। लेकिन बस अब एक ही चीज़ की कमी थी और वह था बारिश का। लेंचो सोच रहा होता है कि एक डाउन पोर हो जाए। डाउन पोर का अर्थ हुआ हैवी रेनफॉल, यानी भारी वर्षा। लेंचो कहता है कि अगर भारी वर्षा नहीं हुई तो कम से कम सावर, सावर का अर्थ हुआ एक हल्की वर्षा तो हो जाए। इसके लिए वह नॉर्थ ईस्ट में आसमान की तरफ देखते हुए इंतजार कर रहा होता है कि कब बादल यहाँ आएंगे। उसको ऐसा आसार दिख रहा होता है कि बादल इस तरफ आ रहे हैं। घर में एक औरत है जिसको नहीं बोला गया है कि आखिर वो कौन है, बट कहानी से पता चलता है कि वह औरत लेंचो की पत्नी है। वह उस समय सपर, सपर का अर्थ हुआ रात का खाना, यानी डिनर बना रही होती है और वो कहती है कि हाँ अब बारिश होने वाली है। और लेंचो भी यह प्रिडिक्ट किया रहता है कि हाँ रात तक में बारिश होगी। जैसे ही वह औरत सबको बुलाती है अपने बच्चों को खाना खाने के लिए, तो उनके जो बड़े बच्चे थे वह बाहर फील्ड में काम कर रहे थे, वही छोटे बच्चे आसपास में घर के खेल रहे थे। जैसे ही वो बोलती है खाना खाने आने के लिए सब कोई आ जाता है। फिर कुछ ही देर बाद ठंडी हवाएं बहने लग जाती है। लेंचो यह फील कर लेता है कि हाँ बारिश होने वाली है, इसलिए वह घर से बाहर निकल जाता है। लेंचो बाहर बारिश में जाता है और फिर बारिश की बूंदें अपने बॉडी पर कुछ देर फील करने के बाद वह घर के अंदर आ करके बहुत ही इमोशंस भरे वर्ड्स कहता है। वह कहता है कि यह बारिश की बूंदें नहीं हैं जो कि आसमान से गिर रही हैं, बल्कि इसमें जो बड़ी बूंदें हैं वह टेन सेंट और छोटी बूंदें फाइव सेंट हैं। ये दोनों क्या है तो ये मैक्सिकन करेंसी है। लेकिन लेंचो की यह खुशी ज़्यादा देर तक नहीं रहती है, क्योंकि कुछ ही देर बाद वह जो ठंडी हवाएं बह रही थी वो बहुत तेज़ बहने लग जाती है, यानी वह ठंडी हवाएं अब आंधी का रूप ले लेती है और इसी तरह जो बारिश की बूंदें थी वह हेल स्टोन से बदल जाती है। ओले गिरने लग जाते हैं, यानी हेल स्टोन्स नीचे गिरने लग जाते हैं। तो लेंचो अब थोड़ा सा घबरा जाता है, थोड़ा उदास हो जाता है और वह सोच रहा होता है काश यह जल्दी ख़त्म हो जाए। लेकिन जो बच्चे थे वह थे नादान, वह घर से बाहर निकल जाते हैं, देखते हैं कि वाह ये कितना सुंदर सुंदर वाइल्ड पर्ल की तरह, यानी कि वो जो गिर रही होती है हेल स्टोन्स वह देखने में एकदम सिल्वर कॉइन्स की तरह लग रहे होते हैं। उसको जाते हैं चुनने के लिए।
फिर लेंचो सोच रहा होता है कि जल्दी ख़त्म हो जाए, लेकिन ये भी नहीं होता है। एक घंटे तक लगभग जो ओले वो गिरते हैं। जब वो रुक जाता है गिरना तो आसपास में देखा जाता है कि पूरा जो पेड़ है उसके पत्ते झड़ गए हैं, पूरा फसल बर्बाद हो गया था। जब वह अपने फसल को देखने जाता है तो मानो तो उसके पूरे फील्ड में वाइट शर्ट एकदम भरे हो, मानो मतलब नमक की तरफ मानो पूरे तरफ छींटे गए हों, क्योंकि पूरा जो ओले थे वो नीचे गिरे हुए थे, जिससे पूरा वाइट वाइट दिख रहा था, पूरा फसल पूरा तबाह होकर के ढक गया था। लेंचो खेत के बीचों बीच खड़ा रहता है, उसके बच्चे उसके बगल में ही रहते हैं और वह कहता है एकदम उदास होकर के कि इतना ज़्यादा तो नुकसान एक प्लेग, प्लेग का अर्थ हुआ जैसा कि आपने सुना होगा कि जो कुछ एनिमल्स है उनके द्वारा जो है हानि पहुंचाना। जैसे कि यहाँ बात किया गया है प्लेग ऑफ लोकस्ट। लोकस्ट जो है वह एक टाइप का ग्रास हॉपर है जो कि फील्ड्स में जा कर के, खेतों में जा कर के सारे फसल को नष्ट कर देता है। तो यहाँ पर लेंचो कहता है कि इतना तो एक लोकस्ट जो है वो भी इतना ज़्यादा तबाही नहीं मचाता है, वो भी कुछ ना कुछ फसल छोड़ देता है, लेकिन यहाँ तो हेल स्टोन्स ने पूरी ही फसल को बर्बाद कर दिया। हमारा जितना भी मेहनत था मानो वो सब बर्बाद हो गया, अब हमारी कौन मदद करेगा। लगता है कि इस साल हम सभी जो है भूखे रह जाएंगे। लेकिन वहाँ पर सभी के दिलों में एक होप था। देखो लेंचो अकेला रहता है पूरे उस घाटी में, तो सभी का मतलब हुआ उसके पूरे घर वालों के दिलों में एक होप था, वह था भगवान से मदद मांगना। लेंचो यह कहता है कि उदास होने की जरूरत नहीं है, भले ही सब कुछ तहस नहस हो गया है, सब नुकसान हो गया है, लेकिन वो कहते हैं ना कि कोई भी आदमी भूखे नहीं मरता है, यानी कि वह बोलते हैं कि भगवान के संरक्षण में कोई भी आदमी भूखे नहीं मरता है। उसके बाद पूरी रात लेंचो सोच रहा होता है भगवान से मदद मांगने की। वो बोलता है कि भगवान सब कुछ देख रहे हैं, वो सब देख रहे हैं कि आदमी कौन क्या कर रहा है, कौन क्या नहीं कर रहा है। अंदर का इनर सेल्फ को जानते हैं कि कौन आदमी जो है किसी चीज़ को गलत कर रहा है, यानी राइट और रॉन्ग सबको जानते हैं वो। फिर यहाँ बताया गया है लेंचो के बारे में, वह है कि लेंचो एक ऑक्स ऑफ अ मैन है, यानी बहुत ही हार्ड वर्किंग इंसान है जो कि जानवरों की जानवरों की तरह फील्ड में काम करता है। अब संडे के दिन, यानी जैसे ही अगला संडे आता है, वह डे ब्रेक में, यानी एकदम सुबह के वक्त में वह एक लेटर लिखता है। आप देख सकते हो कि हाँ, लेंचो भले एक फार्मर है बट उसे लिखना पढ़ना आता है। वह लेटर लिखता है, फिर टाउन में जाता है वहाँ पर उसको पोस्ट करने के लिए। उसके बाद एड्रेस में वह लिख देता है टू गॉड, देन उसके अंदर पूरा डिस्क्राइब करता है कि मेरे पूरे फसल बर्बाद हो गए हैं, इस साल मेरी फैमिली पूरे भूखे रह जाएंगी, इसलिए मैं आपसे मदद चाहता हूँ कि आप मुझे हंड्रेड पैसोस भेज दें ताकि मैं वापस से फसल लगा सकूँ। और इसके अंदर वो पूरा बता दिया रहता है कैसे उसके फसल बर्बाद हो जाते हैं उस हेल स्टोन्स के वजह से। देन वह मेल बॉक्स में डाल देता है। अब नेक्स्ट सीन यहाँ पर आता है, वह है कि पोस्टमैन जो कि उस पोस्ट ऑफिस में काम कर रहा है, वह उस लेटर को लेकर जाता है पोस्ट मास्टर के पास। वो बहुत ही हंस रहा होता है और पोस्ट मास्टर के पास पहुंचता है, बोलता है कि देखो ना, इस लेटर में तो लिखा हुआ है कि यह भगवान के लिए है, मतलब कि एड्रेस भगवान का लिखा है, भला मुझे क्या पता कि उनका एड्रेस क्या है।
अब जो पोस्ट मास्टर था वो भी हंसने लग जाता है। यहाँ पोस्ट मास्टर के बारे में बताया गया है जो कि याद कर लीजिएगा, वह ये है कि पोस्ट मास्टर एक मोटा और एमिएबल, एमिएबल का अर्थ हुआ बहुत ही फ्रेंडली और बहुत ही प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति है, यानी अच्छे नेचर का व्यक्ति है। वो पहले तो हंसता है लेकिन बाद में एकदम से वो सीरियस हो जाता है, उस लेटर को नीचे मतलब अपने डेस्क पे मारने लग जाता है धीरे धीरे और सोचने लग जाता है कि देखो इस व्यक्ति में कितना भरोसा है भगवान के लिए, और वह चाह रहा था कि इस भरोसे को वो ना टूटने दे। तो आप समझ सकते हो अच्छे नेचर का है, इसलिए वह कुछ एक्शन लेना चाहता है। अब भरोसा ना टूटे इसलिए वह सोचता है कि वह उसकी मदद करेगा उस फार्मर की। इसके लिए अब सिर्फ मदद करने का सोचने से कुछ होता नहीं है, यानी गुडविल कोई कर लेगा कि हाँ आप किसी के बारे में अच्छा सोच रहे हो तो उससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा जब तक आप उसकी मदद करो। तो यहाँ पर भी सोचता है कि सिर्फ अच्छा यानी गुडविल रखने से, अच्छा सोचने से कुछ नहीं होगा और ये पेपर इंक से यानी कुछ लेटर में लिख देने से कुछ नहीं होगा, मुझे सच में इसकी मदद करनी होगी। और वह मदद कैसे है, वो है तो पैसे भेज करके। यहाँ पर वह जो है अपना एक रेजोल्यूशन बना लेता है, यानी कि डिसीजन कर पूरा फर्म कर लेता है कि नहीं वो मदद करेगा। देन वह पैसे इकट्ठा करता है अपने सैलरी में से, वहाँ पे एम्प्लॉयज़ है उनसे माँगता है, अपने दोस्त से माँगता है और सबसे ये कहता है कि यह एक चैरिटी के रूप में आप दे दो, यानी कुछ सबको थोड़ा थोड़ा डोनेट कर दो। पोस्ट मास्टर देखता है कि वो हंड्रेड पैसों अभी भी कलेक्ट नहीं कर पाता है, कुछ पैसों अभी भी कम रहते हैं, लेकिन जो कि उसने बहुत मेहनत किया था इससे ज़्यादा वो कलेक्ट नहीं कर पाया था, तो वह उतने ही पैसे उसको एनवलप में डाल देता है और उसके ऊपर लिख देता है टू लेंचो, यानी लेंचो के लिए। अब अगले ही संडे लेंचो आता है और एकदम से पूछने लग जाता है कि क्या मेरे लिए कोई लेटर आया हुआ है। पोस्टमैन आता है और लेटर दे देता है लेंचो को। अब पोस्ट मास्टर जो था जिसने इतना अच्छा काम किया था वह अपने ऑफिस से ये सब देख रहा होता है। लेंचो एकदम सरप्राइज नहीं होता है और वह लगता है कि हाँ भगवान मदद कर दिए, क्योंकि उसे बहुत विश्वास था भगवान पर, इसलिए वह लेटर लेता है और चला जाता है उसमें के जितने पैसे थे उन्हें गिनने के लिए। जैसे ही वो गिन रहा होता है तो बाद में बहुत गुस्सा हो जाता है, क्योंकि एनवेलप में सिर्फ सेवेंटी पैसों ही थे। यहाँ उसके दिमाग में दो बातें आती हैं कि या तो भगवान बिल्कुल ही पैसे नहीं भेजते, यानी इसके रिक्वेस्ट को मना कर देते, या अगर उन्होंने पैसा भेजा है तो उनसे गलती तो हो नहीं सकती है। तो यहाँ पर यह लेंचो बहुत गुस्सा हो जाता है कि जो पोस्ट ऑफिस के वाले लोग हैं उन्होंने ही इसके पैसे को निकाल लिया है। वापस से वो जाता है कि काउंटर के पास, मतलब जो विंडोज़ वगैरह रहते हैं जिसका जहाँ से वो पेन पेपर लेता है और देन फिर वापस एक लेटर लिखता है और मेल बॉक्स में डाल देता है। अब पोस्ट मास्टर जो था जिसने इतना अच्छा काम किया था वो देखने जाता है कि इस बार इसने क्या लिखा है। तो वो जा कर के उस लेटर को खोलता है, उसके अंदर लिखा रहता है कि देखिए गॉड, आपसे मैंने जो मांगे थे हंड्रेड पैसों, उसमें से मुझे सिर्फ सेवेंटी पैसों ही मेरे पास पहुँचे हैं, मुझे जो बाकी के वो भी भेज दीजिए क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा इसकी ज़रूरत है। लेकिन हाँ, यह जो है सीधे डायरेक्टली मेरे पास भेजिएगा, यहाँ पर जो ऑफिस है, ये जो आ, पोस्ट ऑफिस है, यहाँ पर मत भेजिएगा, क्योंकि यहाँ के जो एम्प्लॉयज़ है यह क्रुक हैं, क्रुक्स यानी हुआ चोर है, और क्योंकि ऐसा इसको लगता है कि भगवान से कभी गलती नहीं होती है, इसलिए वह सोचा कि यहाँ के जो एम्प्लॉयज़ हैं उन्होंने ही पैसे जो है वो निकाल लिए होंगे।
तो अब यहाँ पर मुझसे बहुत बच्चे पूछेंगे कि इसका मोरल क्या है। तो देखो मुझे खुद इसका मोरल अगर देखूँ तो समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि इसमें लेंचो जो है वो एकदम अलग, जो कि मेन कैरेक्टर है एक हमारा, वो बहुत ही अलग वाइब दे रहा है यहाँ पर। लेकिन वही जो पोस्ट मास्टर है वो हमें बहुत ही अलग वाइब दे रहा है। यहाँ पर पोस्ट मास्टर अच्छा किया लेकिन उसी के ऊपर ब्लेम आ गया, यानी यहाँ पर लेंचो उसी के जो एम्प्लॉयज़ है वहाँ के जो एम्प्लॉयज़ है उन्हीं पर शक करने लग गया। लेकिन फिर भी एक चीज़ कहूँगा कि देखो कोई भी रीज़न नहीं होता है किसी की हेल्प करने के लिए। अगर आप हेल्प करते हो तो उसे अपने सेटिस्फैक्शन के लिए करो, यानी आपने हेल्प कर दिया तो ऐसा नहीं कि आप उसके लिए कुछ और मांगो या चाहो कि वो भी आपके लिए कुछ करे। नहीं, आप अपने बस इच्छा से कर दिया आपको खुद की खुशी के लिए, खुद के सेटिस्फैक्शन के लिए। तो एक मोरल मैं यहाँ पे ये चीज़ कह सकता हूँ। तो ये था पूरे इस चैप्टर में। आशा करूँगा कुछ चैप्टर अच्छी लगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दे, बताएं आपको यह पार्ट कैसा लगा, इस पूरे चैप्टर में क्या चीज़ आपको अच्छा लगा और पोस्ट मास्टर का आपको नेचर कैसा लगा। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर के वीडियो में।